हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टूर चैनल टेक्निकल शो टाइम फ्रेंड्स आप जो यह टीवी देख रहे हैं यह LG का 32 इंच का मॉडल है इसका मॉडल नंबर है यह फ्रेंड्स के प्रवलम आ रही है जो LED TV होते हैं तो LED TV की बैक साइड में चोटव प्लाज़ बोला जाता है थो फीजो इसको लाइड वाल होती है पूरे पैनल में तो यहां देखेंगे कि आप इस तरहीं के वाइट स्पॉरे पैनल में नजर आ रहे हैं यानि कि जो LED बल् गिर गए हैं और इसमें इसमें आपको सुना हूं तो आवाज भी आप देख सकते हैं कि इसके टीवी में जो है वह आवाज आ रही है यानि कि वह डिफ्यूजर सारे इसमें गिर चुके हैं डिफ्यूजर गिरने से फ्रेंड्स क्या हुआ है कि LED बल्व की जो लाइट है पूर LED वल्व होती है तो यहाँ तो आप इस ट्रिप चेंज करवा लीजिए LG से अगर आप कराएंगे तो वह इस ट्रिप ही चेंज करते हैं और करीब धाई से तीन अजार रुपे के करीब उसका खर्चा आता है और मैं यहाँ पर खुदी रिप्यार करने की कोशिश करूंगा ज इस तरीके से वह ठीक होते हैं तो इस तरीके से मैंने यह टीवी टेविल पर रख लिया है और यहाँ पर मैंने टेविल पर एक यह मैट लगा दी है यहाँ ताकि यह टीवी पर स्क्रेच वगरा ना है पैनल भी इसका सेफ रहा है थोड़ी सी यह सॉफ्ट है मैट तो इस व यहाँ पर आपको suggest करना चाहूँगा कि अगर आपको knowledge नहीं है कि किस तरीके से TV खोला जाएगा तो आप घर पे try ना करें यह 32 इंच का model है तो इसे आसनी से घर पे खोला जा सकता है लेकिन जो 43 इंच और 50 और 55 इंच के model होते हैं उनमें अगर इस तरीके की problem आती है तो please आप उसे घर पे बिल्कुल भी try ना करें ठीक करने की उसका panel damage हो सकता है बहुत ही carefully इस TV को भी बहुत ही carefully खोलना है जो big size के जो पैनल होते हैं तो वो workshop में ठीक होते हैं और workshop में 2-3 लोग होते हैं vacuum handle होते हैं उनसे panel को वहाँ से हटाया जाता है TV से बहुत ही carefully हटाया जाता है ता होता है size में तो उसका panel आप आसनी से हटा सकते हैं लेकिन बहुत ही carefully आपको यह करना है तो चलिए हमें इसका back cover वगरा हटा के आपको दिखा देता हूं कि किस तरीके से यह ठीक करना है तो यहां से हम इसको अटेच यह power on का button है इसका यहां पर और एक बार friends हम चेक कर लेंगे कि सारे जो screw है वो हमने यहां से remove कर दिये हो उसके बाद हम इस back cover को हटाएंगे इसमें जल्दवाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है दीरे दीरे back cover को हटाएंगे तो friends यह back cover मैंने यहां से हटा दिया है आप दीरे दीरे हम इसके सारे जो component है उनको यहां से remove करेंगे और friends मैंने इसका एक video separate बना लिया है कि कौन सा connection यहां पर कैसे लगा हुआ है ताकि मैं भी भूलना जाओं तो आप भी जब इससे इस तरीके से open करें तो आप सारी इसका एक video बना लेंगे किस तरीके से कौन सा connection लगा हुआ है और कहां कहां पर उससे set किया गया है ताकि जब आप इससे fit करें दुबारा तो यह आप भूले ना उसमें कुछ भी तो में यह सारी इसकी जो connection है वो यहां से remove कर देता हूँ तो फैंसर इसकी जो सारे connection थी वो मैंने remove कर दिये हैं और अब मैं जो यह board वगरा इसमें लगे हुए हैं इनको भी यहां से मैं अलग कर देता हूं अब यहां पर जो इसके speaker लगे हैं तो इनको भी मैं यहां से इनको भी remove करना पड़ेगा यह कैसे निकलेंगे तो यह तो शायद इस लगे हैं कि आपको देखें कि इसमें जो लाइट है उसके अंदर यह बोल रही है तो मैं यह इस तरीके का जो अफ्रेंस का जो यह बॉडर है यहां से हमें यह रिमूव करना है यहां पर सारे कि मैट रख लें ताकि स्क्रेच भी ना पड़ें और पैनल भी सेफ रहे अब फ्रेंट जी प्लास्टिक का बॉडर है यहां से हमें यह रिमूव करना पड़ेगा मैटल का ही बॉडर है यह यह बॉडर फ्रेंस आप बहुत ही हाप पेशेंस से निकालेंगे ताकि जरा सा भी जो यह पैनल है वो डैमेज ना हो जाए और डैमेज हो गया तो बहुत दिक्कत इसमें आ सकती है फिर अब फ्रेंट्स मैन यह पैनल का गिलास है हमें से बहुत ही क्यारफुली निकालना है इसमें में जल्दवाजी बिल्कुल भी नहीं करना है इसको आराम से उठाएंगे इसको फ्रेंट्स बहुत ही क्यारफुली उठाना है तो यह ग्लास मैंने अलग कर लिया है अब इसको किसी सेफ जगापर रख देते हैं इसको हमें यहां से रिमूव करना है तो इसके लिए शायद हमें यह प्लास्टिक का एक बॉडर है इसको भी निकालना पड़ेगा इसको भी हमें अलग करना पड़ेगा तो इसे भी हम निकालती है तो यह वाला बॉडर भी इसका अलग हो गया है इसको में संबाल के रख देना है ताकि यह तूटे-फूटे ना अब फैंस की जो यहां पर यह डिफ्यूजर है इनको यहां से हमें अटाना है एक डिफ्यूजर इसमें कई सारे डिफ्यूजर लगे होते हैं देखी एक दो तीन और यह चार चार डिफ्यूजर इसमें है और यह इसी तरीके से हमें रख देना है कहीं पर उठाकर ताकि ऊपर नीचे ना हो जाए इसको मैं रख देता हूं ले जाकर इसको भी सेफ जगाते हैं अब आप यहां पर देखेंगे मैं आपको दिखाता हूं प्रेंट्स आप देखेंगे यह सारी डिफ्यूजर यहां पर देखेंगे सारी डिफ्यूजर निकल गए है यहां पर यह पेपर लगा हूआ है और पेपर के अंदर यह LED स्ट्रिप लगी है पूरी यह पूरी इस्ट्रिप चेंड करा सकते हैं तो करीब डायती नजावर रुपी का खर्चा उसमें आता है यह फिर आप यह डिफ्यूजर को आसनी से चिपका सकते हैं यह इस तरीके से यहां पर लग जाते हैं सारी लाइटों की पर इस तरीके से हम इसको चिपका देंगे कि सीवी एलफी वगरा से और उसके बार इसको चालू करके देखेंगे यह बिल्कुल ठीक हो जाना चाहिए तो चलिए अब यह डिफ्यूजर जो हैं वह यहां पर लगा के देखते हैं और यह मैंने एलफी है और एलफी थोड़ी सी यहां पर मैंने बाहर निकाल लिए और कि इसी तरीके से करके सारे डिफ्यूजर यहां पर लगा देने हैं कर दो के ह VO थो जो से साथ ही दिफूजर थे मैं यहां पर लगदी हैं कि अप sih I अब इसके जो पहर diesem है और फिखाए बड़े वाले य हैं दिफूजर वाले वह को मैं इस पे लगा टा हूं है दो इस पे प्रफर तरीके से इसमें फिट हो जाए तो यह वाले इसके diffuser भी लग गए हैं इसको आप फोड़ी साफ कर देता हूं इस पर गंदशन्दे मेरे हारत लग गए हैं तो इसका प्लास्टिक वाला यह जो इसका बॉर्डर था हमें लगाना है तो यह मैं देखना पड़ेगा कौन सा किस साइट का है तो यह इस तरीके से लगाए जाएगा इसे निकालने में तो काफी परिशानी हुई थी लेकिन यह आसानी से इसमें लग गया है तो इसके सारे हम आव चेक कर लेंगे कि सारी लॉक इसके हैद वो फिट हो गये हैं तो यहां पर जो यह सारे लोग होती है यह सारे हमें चेक करने हैं कि यह सारी लोग आप फिट हो गए हूँ इसको यह थोड़ा सा साफ कर देता हूँ अब फ्रेंट्स पैनल कर जो गलास है वो हम इसमें लगाएंगे इस गलास को बहुत दीरे दीरे से लगाना है ताकि यह डेमेज ना हो जाए और इसकी पूरी सेटिंग फ्रेंट्स यहां पर देख लेनी है प्रॉपर तरीके से यह कॉंडर में आ फिट हो जाए तो देखेंगे यह फिट हो गया है अब जो इसकी कॉर्णर वगए रहा है हाँ पर मैं साफ कर देता हूं इस अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से अच्छी आप इसके पैनल का जो बैजल बॉर्डर है इसे हम लगा देते हैं और इसको हम इस तरीके से आज दिरे दिरे परड़ लेते हैं और कुछ भी करने से पहले फ्रेंड्स अब इसकी जो ये प्लेट है पूरी इसका जो इसकीन का बोर्ड है वह हम इसमें फिक्स कर देते हैं ताकि ये डेमेज ना हो तो ये भी फिट हो गया है अब इसके जो यहां पर स्क्रीव थे साड़ों में वह सारे स्क्रीव हम इसमें लगा देते हैं तो सारे स्क्रूजे थे फ्रेंड्स यहां पर टाइट मैंने कर दिये हैं और यहां भी रह गया है तो पैनल तो फेंड्स सब इसका फिट हो गया है उसके सारे जो यह मदरबोट बगर रहा है इसको भी हम यहां पर लगा देते हैं कर दो कर दो है और इसका दूसरा बोर्ड है यह वाला हम लगा देते हैं और फ्रेंट्स इसका यह वाला जो पार्ट है इसे हम लगाएंगे तो यह फिट हो गया अब इसके फ्रेंड्स जो इस पीकर है इनको हम इस पीकर को यहां पर कनेक्ट कर देते हैं तो सारे पार्ट हो गए है अब इसकी जो कनेक्शन है वह यहां पर हम सारे कनेक्शन जो थे जैसे हमने निकाले हैं वैसे हम सारे कनेक्शन लगा देते हैं तो फ्रेंट सारे जो पार्ट है जो कनेक्टर थी वह मैंने यहां पर फिट कर दिया है सारे कनेक्शन भी यहां पर लगा दिये अब उसकी पावर्न करके देखते हैं कि यह वर्क करता है या नहीं करता है कि तो यह मैंने इसका पावर कर सुचछ लगाएता हूं और यह LED on हो गई है तो फेंट मैंने यह power on कर दिये और आप देख सकते हैं कि आप कोई भी white spot यहां पर नजर नहीं आ रहा है आप देख सकते हैं कि कोई भी white spot यहां पर नहीं दिख रहा है तो सारी इसकी यह LED मैंने रेपियर कर दिया है मैं इसका बैक कवर लगाएता हूं फिसे में आपके एक बार बैक कवर लगाके भी चेक करवा दूंगा अब आए आए इसका साफ कर लिया है और इसको भी लगाएता हूं अब सारे इसकी जो स्क्रू है वो मैं टाइट कर देता हूं अब आएब आए इसका आएब आएब कर देता हूं तो सारे इसके स्क्रूव भी टाइट हो गए हैं आप चलिए इसकी पावर आउन करके देखते हैं मैं यहां से सब सामन पेले हटा देता हूं तो आप देखेंगे कि टीवी जो है वो ओन हो गया है और यहां पर आप जो वाइट स्पॉट थे वह बिल्कुल भी यहां पर नजर नहीं आ रहे हैं मैं एक बार साइट से खड़ा करके इसको आपको दिखाता हूं तो अब आप देखेंगे कि जो सारे जो वाइट स्पॉट इसमें नजर आ रहे थे अब एक भी स्पॉट नजर नहीं आ रहा है टीवी एकदम ठीक हो गया है तो इस तरीके से अगर आपके टीवी के रिफ्लेक्टर या डिफ्यूजर गिर गए हैं तो आप उसे अपने घर पर ही रिपेर कर सकते हैं और आप देखेंगे कि इसमें एक भी वाइट स्पॉट यहां पर नजर नहीं आ रहा है आप दिख सकते हैं कि एक भी वाइट तो आप थोड़ा थोड़ा उस पे गम लगा करने की कोशिच ना करें उसका जो पैनल होता है वो काफी बड़ा होता है और उसको उठाने में थोड़ा प्रॉब्लम हो सकती है तो डेमेज हो सकता है पागी 32 इंच और इससे सर नीचे के साइज के जो टीवी हैं उन्हें आप घर पर ही वड़ी आसानी से रेपेर कर सकते हैं उम्मिद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए शेर कर दीजिए चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए